Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है उनके लिए हम लेके आए हैं बेटा फर्स्ट सेमेस्टर के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है इकोनॉमिक्स में, जिसे हम अर्थशास्त्र कहते हैं, इकोनॉमिक्स को हम अर्थशास्त्र कहते हैं। और अर्थशास्त्र के अंतर्गत जो क्वेश्चन पूछा जाता है, देखिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों की मैं वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ Paper Hacker यूट्यूब चैनल पर। साथ ही साथ ये वीडियो आपको BA By Paper Hacker YouTube channel पर और फेसबुक पर भी आपको मिलेगी, Facebook page Paper Hacker पर भी आपको मिलेगी। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दें। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए और वहां पर इसकी PDF को दे रखा है, PDF का लिंक दे रखा है, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट होता है, जिसे कहते हैं तटस्थता। तटस्थता को उदासीनता वक्र भी कहा जाता है, उदासीन भी बोलते हैं तटस्थता को। तो तटस्थता या फिर उदासीन वक्र का अर्थ क्या होता है, मतलब अर्थ का मतलब होता है इसकी परिभाषा क्या है, आप सिंपल बता दो, ये हमसे पूछता है और बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को हम बिल्कुल शॉर्ट में समझेंगे, यहां से लेकर बस यहां तक आपको पढ़ना है, ज्यादा कुछ भी नहीं पढ़ना। आपको समझा देता हूं एक बार में, और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर देना है। पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। जो भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2022 में आने वाले दिए हैं, आप उन क्वेश्चनों को याद करके चले जाना, उन क्वेश्चनों की सारी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। साथ ही साथ इसकी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी BA By Paper Hacker पर और Paper Hacker दोनों चैनल पर आपको मिल जाएगी, जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। देखो पहले हम समझ लेते हैं इसको, ध्यान से देखिए। ये बोला जाता है, इसको कैसे समझेंगे, अब जब आंसर डालेंगे हम लोग उत्तर, ठीक है, तटस्थता, तटस्था वक्र का अर्थ यहां डालने के बाद हम यहां से लिखेंगे तटस्था वक्र दो वस्तुओं के ऐसे विभिन्न संयोग को प्रदर्शित करने वाली बिंदुओं का एक मार्ग है। उन्होंने कहा है कि दो जो वस्तुएं हैं उनके बीच को बिंदु, जो मैं कह सकते हैं उनके बीच के संयोग को, जो उनमें जो संयोग है, एक दो बिंदु हैं, मान लो एक बिंदु ए है और एक बिंदु बी है, इन दोनों के जो संयोग हुआ है उनको संयोग को प्रदर्शित करने वाला एक मार्ग है, ठीक है, जो उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्रदान करता है। जो उपभोक्ता है, उपभोक्ता कहा जाता है जो खरीदता है माल को। जो हम, हम मान लो मेरी एक दुकान है और दुकान आप आए मेरे दुकान पे कुछ खरीदने, टॉफी खरीदने आए, कुछ भी खरीदने आए, तो आप उपभोक्ता हुए मेरे लिए, ठीक है। तो वही कह रहा है समान संतुष्ट, संतुष्टि प्रदान करता है। अब देखो एक प्रोफेसर थे जिनका नाम था जेके स्थम, स्थम, ठीक है, स्थम थे, जेके स्थम नाम के एक प्रोफेसर थे। उन प्रोफेसर ने बताया कि ये मात्राओं के उन संयोगों को प्रदर्शित करने वाले बिंदुओं का मार्ग होता है जिनके प्रति व्यक्ति तट कहते हैं तटस्थ या फिर उदासीन रहता है, मतलब कि तटस्थ रहो या फिर उदासीन रहो, ठीक है, और इसीलिए इसे तटस्था वक्र कहा जाता है। मतलब क्या होता है, वो संतुष्ट रहता है। त-, देखो मैंने कहा ना, व्यक्ति उसके प्रति क्या हो, उदासीन हो। उदासीन का मतलब होता है वो संतुष्ट हो, ठीक है, वो संतुष्टि प्रदान करता है कि हाँ इन्होंने मुझे सामान दिया, वो बहुत अच्छा दिया और कम रेटों में दिया, और वो जो संतुष्टि उसने प्रावधान की उसी को हम क्या कहते हैं, तटस्था वक्र बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं, ये सारी देखो चाय, यहाँ कह रहा है चाय की इकाइयां हैं 5 तक, और यहाँ देखो दे रखा है सिगरेट की इकाइयां दे रखी हैं, सिगरेट की इकाइयां दे रखी हैं, और इनके बीच में मान लो एक वस्तु ये है, ये सिगरेट बेच रहा है, ये चाय बेच रहा है, ठीक है, चाय एक बेची और देखो जे एक रुपए में बेची और ये चार रुपए में बेची, मानो सिगरेट चार रुपए की बेची, ये एक रुपए की बेची, तो इन दोनों के बीच में जो वक्र बनेगा बीसी वाला, ये जो भी बन रहा है इस प्रकार से बनेगा। तो ये जो एक वस्तु एक, एक ज्यादा में बेची गई, एक कम में बेची गई, और उनको संतुष्ट कर दिया गया, भैया ये हमारे वैसे हम पचास पैसे में बेचते इस चाय को, लेकिन हमने उसे एक रुपए में दिया, हमने कितने पचास पैसा बढ़ा के दिए, और ये, ये कहा हम पांच रुपए में बेचते थे या फिर हम इसको छह रुपए, न, साढ़े चार, देखो चार रुपए पच्चीस पैसा में बेचते थे, तो हमने उसे चार रुपए में दे दिया, तो कहीं ना कहीं हमें फायदा हुआ ना पच्चीस पैसा का। तो वो चीज यहाँ देखी जा रही है। तो इसको जो संबंध है दोनों का वो आपस में क्या होगा, मैं आपको ऐसे नहीं समझाऊंगा, एक रुपया दे के मत समझाऊं, ऐसा समझाता हूं मैं आपको। जैसे मान लीजिए मैंने चाय का एक पैकेट आपको दो रुपए का दिया, ठीक है, और दो रुपए का दिया और ये मैं एक रुपए का बेचता, वैसे मैं एक रुपए का बेचता हूं और मैंने आपको दो रुपए का दिया, ठीक है, आपको पता नहीं था इसके रेट के बारे में, मैंने आपको दो रुपए बोल दिया, और आप कह रहे हो मैं तो सिगरेट डेली पीता हूं सर, और मैं पीता हूं, लेकिन कितने रुपए की, आप कहोगे ये तो ठीक है, ये मान लो ये तो तीन रुपए, ये तो, अ, मतलब पांच रुपए की मिलती है, ठीक है, पांच रुपए की मिलती है, मैंने आपको चार रुपए की दे दी, ये साढ़े चार रुपए की लगा दी मैंने, यार छोड़ो यार तुम, तुम साढ़े चार रुपए दो यार, तुमने पांच रुपए को पीती हो सबके जगह पे, तो हाँ कहूँगा बिल्कुल सही, तो मैं साढ़े चार रुपए की सिगरेट पीता हूँ, साढ़े चार रुपए मिलती है, अरे और ठीक है ऐसा बोलता है कि पांच रुपए की मिलती है, ठीक है, आपको सिगरेट दूसरे की दुकान में पांच रुपए मिलती है, और मैंने आपको भाई सिगरेट कितने रुपए की दे दी, साढ़े चार रुपए की दे दी, लेकिन चाय की पत्ती को मैंने कितने रुपए का दे दिया, दो रुपए का, लेकिन मैं एक रुपए का मिलता है, मिलता है एक रुपए का, मैंने दो रुपए का लगा दिया, लेकिन मुझे कितना प्रॉफिट हुआ, क्योंकि देखो यहाँ एक रुपए का प्रॉफिट हुआ और यहाँ मैंने केवल पचास पैसे कम किए, तो जो पचास पैसे मुझे बचत हुई यहाँ, ये क्या होता है, ये दोनों के बीच में उसको मैंने संतुष्ट कर दिया कि यार वो अब, अब वो जब भी पिएगा ना सिगरेट आके तो मैं मेरी दुकान पे पिएगा, क्यों, क्योंकि वो साढ़े में साढ़े चार रुपए की दे रहा हूँ, वैसे उसे बाहर पांच रुपए मिल रही है, तो कहीं ना कहीं मैं उसको क्या दे रहा हूं, संतुष्ट कर रहा हूं। इसको ही क्या बोलते हैं, जो और जो वक्र बनेगा इन दो वस्तुओं के बीच में जो वक्र बनेगा, दो वस्तु खरीद रहा है तो उसके बाद बीच में जो वक्र बनेगा उसको हम क्या बोलते हैं, तटस्थ वक्र बोलते हैं, ठीक है। इस बात को सिंपल तरीके से मैंने आपको समझा दिया। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप इस प्रकार से इमेज बना के आएंगे, ये पूरा एक्स वाई इस प्रकार से और ये करके आएंगे। और साथ ही साथ उन्होंने देखो बोला है कि पिछले वक्र पर दी गई तटस्थता तालिका को एक वक्र के रूप में दिखाया जा सकता है। जैसे यहां देखो चित्र बोल रखा है ओ एक्स, देखो ओ और एक्स, देखो ये ओ है और ये एक्स है, मैं आपको थोड़ा सा मिटा के समझाता हूं इसको दोबारा से, देखो ध्यान से देखेंगे। अब ये, ये हमने इस वक्र के बारे में एक्सप्लेन किया है, देखो ये हमने वक्र के बारे में एक्सप्लेन किया है, जैसे कि ये देख लीजिए ये ओ है और ये एक्स है। ओ एक्स अक्ष पर चाय की इकाइयों को तथा ओ वाई पर सिगरेट की इकाइयों को प्रदर्शित किया जाता है। इसको सिगरेट की इकाइयों को ओ वाई पे कर रखा है और एक्स पर चाय की इकाइयों को, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक। उसके बाद में कह रहा है दोनों वस्तुओं के पांचों संयोगों में को, पांचों संयोगों को A B C D E बिंदुओं द्वारा अंकित किया गया है। इनके पांचों संयोगों को ए से लेकर ई तक अंकित किया गया है और इन बिंदुओं को मिलाकर तटस्थ वक्र बनता है, यह फिर बनाया गया है, तटस्थ वक्र बनाया गया है। और साथ ही साथ बोला गया है तटस्थ वक्र के सभी बिंदुओं पर उपभोक्ता को समान संतोष प्राप्त होता है, उनको समान संतोष प्राप्त होता है हर एक को। मैंने आपको बताया ना, संतोष प्राप्त करना, संतुष्ट करने के लिए कि भाई ये सही दिया आपने, रेट बहुत अच्छे लगाए, तो वही संतोष प्राप्त होता है और इसीलिए इसको समान संतुष्टि वक्र भी कहा जाता है। तो आप ये है बिल्कुल शॉर्ट में जो आपको एग्जाम्पल देके मैंने आपको समझाया, बस इतना ही लिख के आना है एग्जाम में जब भी आता है तो आप ये इमेज बना के आएंगे पूरा, और ये जो लिख मैंने आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक बताया ये पूरा करके आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.